Hello and welcome guys, मेरा नाम है अभिषेक और आप लोग देख रहे हो मेरे जिले abhishek dreamboat. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक नए टॉपिक के ऊपर जो है थ्री डी। तो दोस्तों थ्री डी के ऊपर मैं बहुत दिन पहले जो है वीडियो बनाया था दो चार, तो आज दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे थ्री डी के बारे में। तो अगर आप जानना चाहते हो कि आप अपने मोबाइल के अंदर ही थ्री डी वीडियोस और मूवीज को कैसे एंजॉय कर सकते हो, तो इस वीडियो में उसके बारे में जो है आपको पता लगने वाला है। तो अगर आपको इंटरेस्टेड थ्री डी के ऊपर तो ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए। तो चलो यार वीडियो को कर लेते हैं फटाफट से स्टार्ट। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं पहले कि मोबाइल पे आप कैसे जो है थ्री डी वीडियो को देखोगे। तो उसके लिए आपको जो है एप्स की जो है जरूरत पड़ेगा और उसके साथ साथ जो है कुछ एक्सेसरीज की भी जरूरत पड़ने वाला है, क्योंकि एप्स की मदद से तो आप थ्री डी वीडियो को चला लोगे, लेकिन आपको देखने के लिए जो है थ्री डी ग्लासेस की जो है जरूरत पड़ने वाले है। तो यहाँ पे मैं दो तरीके से जो है थ्री डी प्ले करके दिखाऊंगा आपको मोबाइल के अंदर। तो यहाँ पे जो पहला तरीका है वो है थ्री डी ग्लास के मदद से जो है आप थ्री डी वीडियोस को देख सकते हो, जैसे आप थिएटर में देखते हो वैसे ही। और दूसरा जो तरीका है उसमें दोस्तों आपको जो है वी आर तो नाम सुना ही होगा आपने, तो वी आर की मदद से भी आप थ्री डी को एंजॉय कर सकते हो थिएटर के जैसे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक मेरे पास थ्री डी ग्लास है, ठीक है। ये ग्लास जो है आपको अमेज़न के ऊपर तीन सौ के आसपास जो है मिल जाएगा। ये है रेड और ब्लू, तो आप रेड और सायन या रेड और ब्लू खरीद सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है थ्री डिवीजन आप देख सकते हो, और इससे जो है बहुत ही अच्छे तरीके से आप जो है थ्री डी अपने मोबाइल पे या पीसी पे बहुत अच्छे से जो है आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे मोबाइल की, तो हम जो है इस ग्लास को यूज करते हुए और मोबाइल के अंदर एक ऐप यूज करते हुए जो है थ्री डी को कैसे देखना है आपको बताऊंगा। लेकिन आप बात कर लेते हैं यहाँ पे vr box की। तो मेरे पास ये जो है vr box है प्रोकास का। तो ये बॉक्स मैंने खरीदा था करीब दो साल पहले, और यहाँ पे ये बॉक्स जो है काफी अच्छा जो है क्वालिटी पे आता है। और इसके अंदर जो ग्लास आप देख सकते हो, ये जो दोनों ग्लासेस है ये बहुत ही अच्छा है। इसका प्राइस उस टाइम पे मुझे पड़ा था दो हजार रुपए, लेकिन आपको अमेज़न पे बहुत सारे जो है हजार रुपए या दो हजार रुपए के अंदर जो है आपको ग्लासेस मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ तीन सौ से पाँच सौ छह सौ रुपए का जो vr box आता है वो आप इग्नोर ही करो, क्योंकि उसके अंदर जो ग्लासेस लगा होता है उतना अच्छा क्वालिटी का नहीं होता है और उसके अंदर कभी कभी आपको स्क्रैचेस भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आप जो है हजार से दो हजार रुपए के अंदर अगर आप vr box लेते हो तो आपको जो है क्वालिटी जो है अच्छा देखने को मिलेगा। ये मैंने लिया था दो हजार में और अभी दो साल हो गया, इसमें कोई भी यहाँ पे ग्लासेस में कोई भी बदलाव नहीं आया दो साल में, और यहाँ पे काफी अच्छा जो है क्वालिटी पे बन के आता है। हालांकि यहाँ पे जो लेदर वेदर होता है और यहाँ पे जो इलास्टिक इलास्टिक होता है वो थोड़ा लूज होता हो जाता है, लेकिन ओवरऑल क्वालिटी जो है आपको मटेरियल जो मिलता है काफी अच्छा जो है होता है। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल के स्क्रीन पे और दिखाता हूँ आपको ग्लास से कैसे जो है और वीआर से कौन से ऐप से जो है आपको प्ले करना है आपके वीडियो को। और यहाँ पे जो मैं वीडियो प्ले करने वाला हूँ इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपके पास थ्री डी ग्लास या vr box है तो आप जाके ट्राई करके देख सकते हो, आपको काफी जो है एक अच्छा एक्सपीरियंस जो है होने वाला है। तो चलो चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे।
तो यहाँ पे हम आ गए मोबाइल की स्क्रीन पे, आप देख ही सकते हो। तो चलो ऐप्स जो है हम दिखा देता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो यहाँ पे तीन ऐप्स जो है यूज हो रहा है। यहाँ पे पहला जो दो ऐप्स है ये आप अगर थ्री डी ग्लास यूज कर रहे हो तो उसके लिए है, और यहाँ पे तीसरा जो वीआर प्लेयर प्रो है ये आप वीआर यूज कर रहे हो तो उसके लिए है। तो यहाँ पे हम सीधा सीधा आपको जो है पहला ऐप खोल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे वीडियो प्ले करने से पहले मैं एक चीज बता दूं, ये जो प्लेयर है ये सिर्फ और सिर्फ side by side three D जो है सपोर्ट करता है। यहाँ पे टॉप बटम जो थ्री डी होता है वो प्ले नहीं होता, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ टॉप बटम थ्री डी क्या है और side by side three D क्या है। तो यहाँ पे ऊपर में ग्लास का जो साइन है उस पर आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको जो है कौन सा यहाँ पे कलर आपके सनग्लासेस के है, उसके हिसाब से आप चूज कर सकते हो। तो यहाँ पे नॉर्मली मैं ब्लू रेड यूज करूंगा और यहाँ पे हम प्ले करते हैं पहला वाला वीडियो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक वीडियो प्ले हुआ जो है ऊपर से ऊपर भी है नीचे भी है, इसको कहते हैं टॉप बटम जो है थ्री डी। तो ये थ्री डी जो है इस सॉफ्टवेयर के अंदर सपोर्ट नहीं करता है, तो इसका भी दूसरे सॉफ्टवेयर है उसमें मैं प्ले करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे ये जो थ्री डी आप देख सकते हो साइड बाय साइड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो आप ऐसे ही जैसे ही थ्री डी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो एक स्क्रीन पे ये आ चुका है। और उसके बाद ये ग्लास हम पहन लेते हैं यहाँ पे, अगर आपके पास है तो आप पहन सकते हो। तो इससे हम देखेंगे तो आपको जो है क्लियर जो है क्वालिटी वगैरह जो है देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इतना अच्छा एक्सपीरियंस आपको देखने को मिल रहा है, मतलब असली थ्री डी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं, थ्री डी देखने के टाइम आप पूरा घर को अंधेरा कर दो, जैसे आपको थिएटर में देखने को मिलता है वैसे, तभी आपका एक्सपीरियंस जो है बेहतर जो है होगा। तो मैं यहाँ पे कुछ स्पेशल इफेक्ट आपको दिखा देता हूँ। देखो ये जो है बहुत बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। ये देखो बहुत ही मतलब ऑसम तरीके से आप थ्री डी को एंजॉय कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफी अच्छे तरीके से जो थ्री डी प्ले हो रहा है। कोई भी आपको यहाँ पे थ्री डी के अंदर जो है मतलब वीडियो जो है सपोर्ट नहीं होता या धीरे स्लो चलता है, वैसा कुछ नहीं है। सारे वीडियो आप यहाँ पे देख सकते हो, वीडियो मूवीज वगैरह। तो बस आप बात कर लेते हैं यहाँ पे दूसरे वीडियो प्लेयर की। तो ये रहा वो दूसरा वीडियो प्लेयर। तो यहाँ पे वीडियो प्लेयर खुलने के बाद आपको ऐसा देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो प्लेयर के अंदर आपको जो है दोनों सपोर्ट करता है, side by side three D और टॉप बटन थ्री डी। तो पहले मैं टॉप बटन थ्री डी को प्ले करता हूँ।
तो आप ये देख सकते हो कि टॉप बटन थ्री डी जो है यहाँ पे प्ले हो चुका है और यहाँ पे आपको जो है एक ही जो है फोटो देखने को मिल रहा है। तो अगर आप थ्री डी ग्लास लगा के देख रहे हो तो आप इसको जो है कितना अच्छे जो है यहाँ पे होने वाला है, आप यहाँ पे देख सकते हो, मतलब कितना बेहतर। तो मैं इसको थोड़ा आगे कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या बताऊँ, यहाँ पे आप देख सकते हो कितना मतलब एक्सपीरियंस आपको पता ही चलेगा। आप अगर थ्री डी ग्लास से देख रहे हो तो पूरा असली थ्री डी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और मैं बार बार यही कहूँगा कि आप जब भी थ्री डी को देखो तो आपके घर के जो लाइट है उसको बुझा दो और अंधेरे में थ्री डी को एंजॉय करो। तो यहाँ पे आप जो है side by side three D को हम प्ले करेंगे। तो यहाँ पे side by side three D हमारा ये रहा और यहाँ पे देख सकते हो दोनों साइड में आ रहा है। तो यहाँ पे आपको सीधा थ्री डी पे जाना है, लेफ्ट राइट पे जो है क्लिक करना है। अगर आपको एक स्क्रीन में देखने को नहीं आ रहा है तो आप जो है यहाँ पे जाके जो है कस्टमाइज कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक ही स्क्रीन में आपको देखने को मिल रहा है थ्री डी। तो यहाँ पे इसको थोड़ा आगे कर देता हूँ मैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मतलब बहुत ही बेहतर क्वालिटी में आपको जो है थ्री डी जो है यहाँ पे इस ऐप्स की मदद से आप देख सकते हो। और इस ऐप्स के अंदर आपको जो है दोनों थ्री डी जो है सपोर्ट है। आप side by side three D देखो या टॉप बटन थ्री डी देखो, कोई भी आप थ्री डी यहाँ पे देख सकते हो। तो ये तो हो गया ग्लास के माध्यम से आप कैसे थ्री डी को आप मोबाइल के अंदर जो है प्ले करोगे। तो मैं एक चीज यहाँ पे बता दूं कि ये जो थ्री डी ग्लास है इसकी मदद से आप सिर्फ और सिर्फ मोबाइल को नहीं, आप अपने पीसी पे भी थ्री डी देख सकते हो वी एल सी के ऊपर, ठीक है। तो अगर आपको जानना है उसके बारे में तो आप तो आप नीचे कमेंट करो, तो उसके बारे में भी मैं वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पे अगर हम वी आर की बात करें तो यहाँ पे वीआर प्लेयर जो है यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इस वीआर प्लेयर को आपको खोलना है और यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप इसको ओके कर दो नॉर्मली। और यहाँ पे आप देख सकते हो वीआरएस लैब खोल के आ जाएगा। इसके बाद आप इसको ओके कर दो और यहाँ पे इसको ओके कर दो। तो यहाँ पे आप नॉर्मली ब्राउज भी कर सकते हो और अपने गैलरी पे जाके भी थ्री डी को देख सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नॉर्मली ब्राउज करता हूँ। तो यहाँ पे आप जैसे ही side by side three D को क्लिक करोगे तो आपको ये इंटरफेस जो है देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे नॉर्मल आप वीडियो भी देख सकते हो टू डी में, लेकिन हम यहाँ पे देख रहे हैं कि साइड बाय साइड ये जो है वीआर के लिए है। तो यहाँ पे आप जैसे ही साइड बाय साइड पे आओगे तो यहाँ पे आप बहुत सारे साइड बाय साइड आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन आपको जो है यहाँ पे पहला वाला स्टैटिक्स जो है इस पे ही क्लिक करना है और यहाँ पे आपको साइड बाय साइड जो है थ्री डी देखने को मिलेगा। और आप वीआर पे देख रहे हो इसलिए जो है दोनों साइड पे ये थ्री डी जो है चलेगा। तो आप वीआर वीआर पहन के भी इस वीडियो को देख सकते हो, तो आपको जो है एक्सपीरियंस पता चलेगा कि कैसा यहाँ पे होने वाला है। और ये दोनों वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपके पास ग्लास और वीआर है तो आप ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन वगैरह मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे साइड में इससे ये स्क्रीन जो है छोटा बड़ा होता है और यहाँ पे ऊपर से ये जो है ऐसे जो है थ्री डी का शेप बनता है, आप देख सकते हो कैमरे की तरफ। और यहाँ पे ये जो है इसके मदद से आप जो है इसको ऊपर नीचे कर सकते हो, और ये जो है इसके मदद से आप साइड साइड लेफ्ट राइट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो है सेटिंग का भी ऑप्शन मिलता है, सेटिंग पे जाके आप यहाँ पे ऑडियो वगैरह जो है चेंज कर सकते हो, और यहाँ पे स्केल वगैरह जो है सब जो है चेंज कर सकते हो। तो ये हो गया side by side three D, ठीक है। तो यहाँ पे अभी अभी मैंने आपको दिखाया side by side three D, तो आप कर लेते हैं टॉप बटन थ्री डी। तो यहाँ पे राइट साइड में आप देख सकते हो हॉरिजॉन्टल जो है लिखा है, तो यहाँ पे स्टैटिक्स जो है इस पे आपको जो है क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको साइड बाय साइड जो है देखने को मिलेगा। सेम प्रोसेस पे आप जो है थ्री डी को देख सकते हो वीआर के अंदर। तो यहाँ पे ये थोड़ा जो है पास लाते हैं, तो ये सब बटन से आप जो है अपना vr box के अंदर जो है सेटअप जो है कर सकते हो।
तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जो है वीडियो को शेयर करना। और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो आज के लिए वीडियो इतना ही था, मिलते हैं एक नए वीडियो पे, और नया वीडियो जो है बहुत जल्द आ रहा है। तो चलो यार, बाय बाय गाइस।